हेलो एवरीवन, आप सभी का तहे दिल से आपके अपने official YouTube channel English by Mohit sir MS पर वार्म वेलकम है गाइस। इस सेशन में हम daily practice 10 questions 02 series को करेंगे डिस्कस, और इससे पहले मैंने 01 सीरीज़ को करा है अपलोड। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। और इस सेशन में हम 02 के 10 क्वेश्चंस को करेंगे डिस्कस। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को करिएगा सब्सक्राइब और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके अपने फ्रेंड्स में शेयर करिएगा। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन कौन सा है? देखिए गाइस, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया होगा। लिखा गया है फाइंड आउट द नाउन. इस गिवन सेंटेंस में आपको पहचानना है नाउन कौन सा है। देखिए गाइस, सेंटेंस को पहले हम लोग पढ़ते हैं। लिखा है gold is a precious metal. तो जब सेंटेंस को रीड किया जाता है तो उसकी पार्सिंग करी जाती है। पार्सिंग का मीनिंग होता है कि सेंटेंस को ब्रेक करना और ब्रेक करने के बाद एक एक शब्द का पार्ट ऑफ स्पीच पता कर लेना। तो जब सेंटेंस को ब्रेक किया जाता है तो सबसे पहले वर्ब के पास जाया जाता है, क्योंकि बिना वर्ब के सेंटेंस नहीं बनता। तो इस सेंटेंस में इज क्या है, अपने आप में एक वर्ब है। अगर कोई पूछता है कि ये हेल्पिंग वर्ब है कि मेन वर्ब है, तो कह देना ये मेन वर्ब है, बिकॉज सेंटेंस में ये अकेले ही आ रही है। अगर कोई वर्ब सेंटेंस में अकेले ही आती है उसे कहा जाता है मेन वर्ब। ए क्या है, तो एक आर्टिकल है, और आर्टिकल आएगा तो नाउन भी आएगा। मेटल क्या है, एक नाउन है, और नाउन में जो भी ऐड होता है उसे क्या कहते हैं, नाउन की जो क्वालिटी बताता है उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं एडजेक्टिव। और गोल्ड भी अपने आप में क्या है, एक नाउन है, क्योंकि सेंटेंस में क्या बन रहा था, सब्जेक्ट बन रहा था। इस सेंटेंस में आपको और बता दें, इस सेंटेंस में समझेंगे, लिखा है अ प्रीशियस मेटल। तो गाइस ये किसी को पूरा कर रहा है, तो किसे पूरा कर रहा है, गोल्ड को। तो पूरा करने वाले को कहा जाता है इंग्लिश में कॉम्प्लीमेंट। तो गाइस ये जो पूरा लिखा गया है, पूरा क्या है ये वर्ड, ये जो है लिखा गया है कॉम्प्लीमेंट, इसे हिंदी में कहा जाता है पूरा। अब मैं नाउन की बात करता हूँ तो गाइस मेटल अपने आप में क्या है, एक नाउन है कि नहीं है, तो आप कहोगे बिल्कुल सर ये नाउन होता है। अगर मैं कहता हूँ गोल्ड नाउन है तो ये गोल्ड भी अपने आप में क्या है, एक नाउन है। लेकिन जब मैं बात करता हूँ मेटल कौन से काइंड का नाउन है, तो आप रिप्लाई करेंगे सर ये कॉमन नाउन होता है, इसको ध्यान में रखिएगा। ये कैसा नाउन होता है, कॉमन नाउन होता है, क्योंकि कॉमन नाउन की डेफिनेशन क्या होती है, इसके जैसा कोई भी, बस मेरे ये शब्द याद रखिएगा एक लाइन कि इसके जैसा कोई भी, उसे कहा जाता है कॉमन नाउन। मेटल, मेटल तो कोई सा भी हो सकता है। अगर मैं कहता हूँ रिवर, रिवर तो कोई सी भी हो सकती है। अगर मैं कहता हूँ बॉय, बॉय तो कोई सा भी हो सकता है। अगर मैं कहता हूँ माउंटेन तो कोई सा भी हो सकता है। तो इसे कहा जाता है कॉमन नाउन। इस सेंटेंस में गोल्ड कैसा नाउन है, किस काइंड का नाउन है, तो आप कहोगे मटेरियल। तो गाइज ये मटेरियल नाउन नहीं है, क्योंकि इस सेंटेंस में गोल्ड से कुछ भी नहीं बन रहा है। मटेरियल क्या होता है, जब एक एलिमेंट से दूसरा एलिमेंट बनाया जा सके और वो, वो कैसा होना चाहिए, रॉ मटेरियल होना चाहिए।
तो इस सेंटेंस में गोल्ड से कुछ भी नहीं बनाया जा रहा है, तो ये मटेरियल नाउन नहीं है, क्योंकि ये मेटल का नेम है, इसलिए इसे कहा गया प्रॉपर नाउन। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? प्रॉपर नाउन। और एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होता है? ये फीलिंग या इमोशंस होते हैं। कलेक्टिव क्या होता है? किसी थिंग या पर्सन का क्या होता है? कलेक्शन होता है। जैसे ज्यूरी की बात करें, है ना, आर्मी की बात करें, टीम की बात करें, ये सारे नाउन कैसे हैं? कलेक्टिव नाउन है, इसको ध्यान में रखिएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? प्रॉपर नाउन है, इसको ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन कौन सा हमारे सामने आ गया है। इसमें भी आपको पहचानना क्या है? Noun. Find out the noun. Sentence पढ़ते हैं, mobile covers are sold here. तो सेंटेंस को जब ब्रेक किया जाता है तो उसकी पार्सिंग करी जाती है और सबसे पहले वर्ब के पास जाया जाता है। तो देखेंगे गाइज, अपने आप में ये क्या है? ये पूरी वर्ब है। ये क्या है? वर्ब है, और ये हेल्पिंग वर्ब है और ये मेन वर्ब है सोल्ड। और हेयर क्योंकि वर्ब में कुछ ऐड कर रहा था, अपने आप में क्या है? एक एडवर्ब है। अब इस सेंटेंस में वर्ब के पहले जो कुछ भी लिखा गया, देखिए गाइस एक बेसिक याद रखिएगा, एस वी और ओ। वर्ब के ठीक पहले जो कुछ भी लिखा गया उसे क्या कहा गया? सब्जेक्ट कहा गया। और वर्ब के ठीक बाद जो कुछ भी लिखा गया उसे क्या कहा गया? ऑब्जेक्ट कहा गया। जो सब्जेक्ट होता है इसको बनने का राइट नाउन को होता है या प्रोनाउन को होता है, और जो ऑब्जेक्ट होता है इसको बनने का राइट भी नाउन को होता है या प्रोनाउन को होता है। एक बात और याद रखिएगा गाइस, क्या कि इस सेंटेंस में वर्ब के पहले क्या लिखा जाता है? सब्जेक्ट। ये छोटा भी हो सकता है और बड़ा भी हो सकता है। अगर बड़ा हुआ तो इसकी दो कंडीशन होंगी, या तो ये क्लॉज होगा या तो ये क्या होगा? फ्रेज होगा। क्लॉज क्या होता है? इसमें वर्ब मेंशन होती है। और फ्रेज क्या होती है? इसे हिंदी में क्या कहा जाता है? फ्रेज को हिंदी में कहा जाता है क्या? इसे हिंदी में वाक्यांश कहा जाता है। और फ्रेज की पहचान क्या होती है? इसमें क्या नहीं आती है? वर्ब नहीं आती है, इसको ध्यान में रखिएगा। तो वर्ब के पहले अगर कोई बहुत बड़ा पार्ट लिखा गया है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स में बड़ा पार्ट लिखा गया है, तो या तो वो क्लॉज होगा या तो वो फ्रेज होगा। यही कंडीशन वर्ब के बाद भी अप्लाई होगी। ऑब्जेक्ट आपका छोटा भी हो सकता है और बड़ा भी हो सकता है। अगर बड़ा हुआ तो दो कंडीशन होगी, या तो वो क्लॉज होगा या तो वो फ्रेज होगा। इसको ध्यान में रखिएगा। देखिए गाइस, वर्ब के पहले जो कुछ भी लिखा गया ये पूरा क्या है? सब्जेक्ट है, इसको ध्यान में रखिएगा। लेकिन जो आर आ रहा है किसके अकॉर्डिंग आ रहा है? कवर्स के अकॉर्डिंग आ रहा है कि मोबाइल के अकॉर्डिंग आ रहा है? तो आप कहोगे सर कवर्स के अकॉर्डिंग आ रहा है, तो रियल में ये नाउन है। ये क्या है? नाउन है। और मोबाइल वैसे तो नाउन होता है, लेकिन इस सेंटेंस में मोबाइल नाउन नहीं है। मोबाइल क्या है? ये एक एडजेक्टिव है, इसको ध्यान में रखिएगा। तो इस सेंटेंस में नाउन कौन सा है? देखो मोबाइल एडजेक्टिव है तो ये आंसर नहीं होगा।
कवर आपका आंसर हो जाएगा। हेयर अपने आप में एडवर्ब है और ये भी आंसर नहीं हो सकता, तो आंसर क्या होगा? कवर। तो इसको ध्यान में रखिएगा, बहुत ही प्रैक्टिकल चीज़ों को हम समझेंगे। आपने अभी तक जो भी पढ़ा है आपका नज़रिया बदल जाएगा। और इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को गाइज अपने फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करिएगा, क्योंकि मैं बिल्कुल ज़ीरो से आपको इंग्लिश को सिखा रहा हूँ। मैं चाहता हूँ इस बार अंतिम बार, है ना। चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ और देखता हूँ अगला क्वेश्चन कौन सा हमारे सामने आ गया है। देखिए गाइज हमारे सामने क्वेश्चन कौन सा है, पढ़ते हैं इसको। लिखा गया है फाइंड आउट द नाउन. अब की बार पूछा गया है कि गोल्ड अगर नाउन है तो वो कौन से काइंड का नाउन है। सेंटेंस क्या है? This ring was made of gold. इस रिंग को गोल्ड से बनाया गया है। तो अब देखिए गाइज इस सेंटेंस में गोल्ड के बारे में पूछा गया ये नाउन है कि नहीं, तो गाइज ये नाउन है क्योंकि ऑफ अपने आप में क्या है, ऑफ है, प्रेपोजिशन क्या है, प्रेपोजिशन है। और इसके बाद लिखा क्या जाता है, नाउन या प्रोनाउन लिखा जाता है। तो गोल्ड अपने आप में क्या है, नाउन है। अब आपसे मैं पूछता हूँ ये कैसा नाउन है। देखिए पहले सेंटेंस में गोल्ड जो आया था वो प्रॉपर नाउन था क्योंकि उस सेंटेंस में गोल्ड से कुछ नहीं बन रहा था। इस सेंटेंस में गोल्ड से क्या बनाया जा रहा है, कुछ बनाया जा रहा है, रिंग बनाई गई है ना। तो अब की बार ये मटेरियल नाउन हो जाएगा। कैसा नाउन हो जाएगा, मटेरियल नाउन हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा, मटेरियल नाउन। प्रॉपर क्या होता है, किसी व्यक्ति की पहचान होती है, this can not be the answer. Common noun क्या होता है, इसके जैसा कोई भी, तो ये भी आपका आंसर नहीं होगा। कलेक्टिव क्या होता है, किसी पर्सन या थिंग का क्या होता है, कलेक्शन होता है। ज्यूरी हो गया, आर्मी हो गया, क्लास हो गया, टीम हो गया, तो ये भी आंसर नहीं है। अगर मैं कहता हूँ इस सेंटेंस में रिंग नाउन है तो आप कहोगे सर बिल्कुल नाउन है, क्योंकि दिस और दैट के बाद कोई सिंगल वर्ड आता है तो वो नाउन होता है। दिस रिंग, तो रिंग भी अपने आप में क्या है, एक नाउन है। कोई पूछे कैसा नाउन है तो कह देना रिंग तो कोई सी भी हो सकती है, तो ये कैसा नाउन है, ये कॉमन नाउन है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। तो गाइज अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं। लिखा गया है फाइंड आउट द नाउन. इस सेंटेंस में नाउन को पहचानना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। लिखा है I know, I know that he is a teacher. देखिए गाइज अगर मैं कहता हूँ इस सेंटेंस में कौन सा वर्ड नाउन है तो आप कहोगे सर इस सेंटेंस में ए क्या है, ये आर्टिकल है। ए क्या है, आर्टिकल है। और इस पूरे सेंटेंस की वर्ब कौन सी है, इस पूरे सेंटेंस की वर्ब नो है, क्योंकि पूरे वाक्य का ये टेंस बता रही थी। और इस सेंटेंस में बात किसके बारे में करी जा रही है, आई के बारे में, तो आई क्या है, अपना सब्जेक्ट है। अब मैं इससे, इस वर्ब से मैं व्हाट का रिप्लाई करता हूं तो व्हाट का रिप्लाई क्या होता है, आपको पता होगा बेसिक में क्या होता है, ऑब्जेक्ट होता है। इसको ध्यान में रखिएगा। अब ये छोटा भी हो सकता है और बड़ा भी हो सकता है। बड़ा हुआ तो या तो क्लॉज होगा या तो क्या होगा, फ्रेज होगा। क्लॉज क्या होता है, वर्ब मेंशन होती है। फ्रेज क्या होता है, वर्ब मेंशन नहीं होती है। देखते हैं I know what, तो आप कहोगे that he is a teacher, that he is a teacher. तो देखिए गाइस इतना बड़ा क्या है आपका, इतना बड़ा आपका क्या है, ऑब्जेक्ट है। क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो यानी कि अगर ऑब्जेक्ट है तो ये पूरा ही क्या है, अपने आप में एक नाउन है।
तो एक नाउन तो टीचर हो गया। टीचर कैसा नाउन है? आपको टीचर तो कोई सा भी हो सकता है, तो कैसा हो जाएगा? कॉमन नाउन। तो एक आपका दैट से लेकर टीचर तक भी क्या है पूरा एक नाउन है, और पूछे कौन सा नाउन है तो याद रखिएगा ये जो बॉक्स में मैंने कैद किया है इसको, इतना बड़ा नाउन जो है इसका नाम क्या है? एक स्टेटमेंट जो होता है वो होता है एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है। ऐसा आपने कहीं नहीं पढ़ा होगा, इसको ध्यान में रखिएगा। ये ऑब्जेक्ट है इतना बड़ा और इसको बनने का राइट नाउन या प्रोनाउन को होता है, प्रोनाउन तो है नहीं, बचा क्या नाउन, और नाउन में से कौन सा नाउन है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, इसको ध्यान में रखिएगा। और टीचर कैसा नाउन है? कॉमन नाउन है। तो इस तरीके से आपको पढ़ना है, क्योंकि ऐसी चीज़ें जब आप पढ़ते हैं तो आप अपने एग्जाम में अच्छे मार्क्स लेकर आते हैं। चलिए गाइज, आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब मैं आगे बढ़ता हूँ और देखता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने कौन सा आने जा रहा है। क्वेश्चन नंबर फाइव पूछा गया है find out the complement. Complement क्या होता है? इसको हिंदी में कहा जाता है पूरक। क्या कहा जाता है? पूरक, यानी कि पूरा करने वाला। अब या तो करेगा सब्जेक्ट को पूरा या तो करेगा ऑब्जेक्ट को पूरा। चेक कर लेते हैं। रमेश कॉल्ड मी मोनू। देखिए इस सेंटेंस में वर्ब कौन सी है? कॉल्ड। पूरे सेंटेंस का ये टेंस बता रही थी। और जब आप वर्ब से वॉट या होम का रिप्लाई करते हैं तो आपको आंसर में क्या मिलता है? आपको आंसर मिलता है ऑब्जेक्ट। चेक कर लेते हैं। रमेश कॉल्ड होम, किसे बुलाया गया है? मी को। और मी अपने आप में क्या है? एक ऑब्जेक्ट है। और बात किसके बारे में करी जा रही है? रमेश के बारे में। क्या है? सब्जेक्ट है। रमेश एक नाउन है। और नाउन कौन से हैं? रमेश एक नाम है कि नहीं है? तो ये प्रॉपर नाउन है। और देखिए गाइस, अब आपको डाउट होगा कि कॉल्ड what, तो आप कहोगे सर ये भी ऑब्जेक्ट है। ये ऑब्जेक्ट नहीं है, इसको ध्यान में रखिएगा। मोनू जो है गाइस ये अपने आप में क्या है? कॉम्प्लीमेंट है, क्योंकि ये किसी को पूरा कर रहा है। मोनू कौन है? क्या रमेश है? बिल्कुल भी नहीं। क्या कॉल्ड है? बिल्कुल भी नहीं। क्या मी है? जी हाँ, मी बराबर ही तो क्या है? मोनू है। तो यानी कि अब की बार क्या हो रहा है इस सेंटेंस में? ऑब्जेक्ट को कौन पूरा कर रहा है? ये वर्ड पूरा कर रहा है। जो ऑब्जेक्ट को पूरा करता है उसे कहा जाता है कॉम्प्लीमेंट। क्या कहा जाता है? कॉम्प्लीमेंट। तो इस सेंटेंस में रमेश क्या है? नाउन है, सब्जेक्ट है, this can not be the answer. She अपने आप में क्या है? शी तो ऑप्शन में नहीं है, तो ये भी आंसर नहीं होगा, है ना। कॉल्ड तो वर्ब है पूरे सेंटेंस की, ये भी आंसर नहीं होगा। आंसर क्या होगा? मोनू। और मोनू अपने आप में प्रॉपर नाउन है, इस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट को पूरा कर रहा था, इसलिए ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट होगा, इसको ध्यान में रखिएगा। तो ये सारी बातें आपको समझनी है और बहुत ही अच्छी तरीके से कोई भी डाउट अगर बनता है तो आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, वो आपको बताया जाएगा। चलिए गाइज, अब हम देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन कौन सा है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। सिक्स नंबर में क्या कहा गया है? लिखा गया है find out the direct object. अब आपको पता होना चाहिए क्या होता है डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। देखिए कुछ नहीं होता है, वर्ब के पास आपको जाना है। वर्ब क्या होती है? जो आपको टेंस बताती है। वर्ब के पास जाना है और इससे व्हाट, और होम का रिप्लाई करना है। बात समझ में आ रही है? व्हाट का रिप्लाई करोगे क्या मिलेगा? डायरेक्ट ऑब्जेक्ट मिलेगा। और होम का रिप्लाई करोगे क्या मिलेगा? इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट मिलेगा। बस इतनी सी बात याद रखनी है। अब इस सेंटेंस में वर्ब कौन सी है? गेव है। पूरे सेंटेंस का ये टेंस बता रही थी, है ना। अब देखो she gave what, और व्हाट का रिप्लाई क्या है? आप पेन। तो यानी कि ये ऑब्जेक्ट तो है, कौन सा है? डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। और ये होम का रिप्लाई है तो ये कैसा है? इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। और ये अपने आप में क्या है? सब्जेक्ट है, यानी कि प्रोनाउन है। इसको ध्यान में रखिएगा। तो आंसर क्या है आपका? शी आपका सब्जेक्ट है, प्रोनाउन है, आंसर नहीं होगा। गेव आपकी पूरे सेंटेंस की वर्ब है, ये भी आंसर नहीं होगा। मी अपने में आप में क्या है? ऑब्जेक्ट तो है, लेकिन कौन सा है? इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, जिस can not be the answer. तो आंसर क्या है आपका? पेन। पेन आपका रियल में क्या है? यही आपका आंसर है। और ये आपका क्या है? डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, वर्ड का रिप्लाई था। कोई पूछे पेन नाउन है तो कहना ए के साथ आर्टिकल लगा है, तो आर्टिकल के साथ कोई सिंगल वर्ड लिखा जाता है तो उसे नाउन कहा जाता है। तो पेन अपने आप में नाउन तो है, लेकिन नाउन कौन सा है? पेन तो कोई सा भी हो सकता है, तो ये कॉमन नाउन है, इसको ध्यान में रखिएगा। लेकिन पेन का जब आप पेन को किसी ब्रांड के साथ जोड़ देंगे, जैसे मार्कर पेन, तो अपने आप में प्रॉपर नाउन हो जाएगा, इसको ध्यान में रखिएगा। चलिए गाइज, तो बहुत ही अलग अंदाज में आपको मैं पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि अब की बार अंतिम बार है, क्योंकि अब की बार सीख लीजिए अच्छी तरीके से और अच्छे मार्क्स को गेन करिए। चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ, क्वेश्चन नंबर देखता हूँ सेवन कौन सा है। लिखा गया है change into passive voice, change into passive voice. अब आपको इस सेंटेंस में बनाना है पैसिव। देखिए थोड़ा सा मैंने एडवांस दिया है, कोई बात नहीं है। देखिए what you say, what you say does not attract them. तो इस सेंटेंस में अगर आप देख रहे हैं तो वर्ब कौन सी है, क्योंकि सबसे पहले वर्ब को पहचाना जाता है। तो आप कहोगे सर एक से वर्ब है और एक डज नॉट अट्रैक्ट वर्ब है, लेकिन इस पूरे सेंटेंस में टेंस कौन बता रही थी? इसकी हिंदी क्या है? व्हाट यू से, जो तुम कहते हो ये बात उनको अट्रैक्ट नहीं करती है, करती है ता ती ते, यानी कि जो टेंस की इंफॉर्मेशन दे रहा था डज नॉट अट्रैक्ट। पूरे सेंटेंस की गाइस क्या है? ये वर्ब है। और इसका जो इफेक्ट है किस पर ट्रांसफर हो रहा है? देम पर। तो एक्शन जब ट्रांसफर होता है तो उसे क्या कहते हैं? ऑब्जेक्ट कहते हैं, क्योंकि एक्शन का रिसीवर है ये। और बात किसके बारे में करी जा रही है? अट्रैक्ट क्या नहीं करता है, तो आप कहोगे व्हाट यू से। तो इतना बड़ा क्या है आपका? इतना बड़ा गाइस क्या है आपका? ये सब्जेक्ट है। क्या है? सब्जेक्ट है व्हाट यू से। तो आप कहोगे सर इतना बड़ा सब्जेक्ट, तो गाइस सब्जेक्ट बड़ा भी हो सकता है। अगर बड़ा हुआ तो या तो ये क्लॉज होगा या तो ये फ्रेज होगा। तो व्हाट यू से से अगर मैं पूछता हूँ ये क्लॉज है कि फ्रेज है, क्लॉज क्या होता है? इसमें वर्ब आती है, और फ्रेज क्या होता है? इसमें वर्ब नहीं आती। देखो ये क्या है आपकी वर्ब है कि नहीं से, तो यानी कि ये क्या हो गया अपने आप में क्लॉज हो गया। अगर मैं पूछता हूँ व्हाट यू से से लेकर ये नाउन है कि नहीं, क्योंकि ये सब्जेक्ट है यानी कि ये नाउन भी है, अपने आप में क्या है? नाउन है। तो बिल्कुल हमारा बेसिक क्लियर हो गया क्या कि एक बात समझ में आई सरकार, क्या समझ में आई कि इस सेंटेंस में व्हाट यू से पूरा क्या है आपका, सब्जेक्ट है, डज नॉट अट्रैक्ट क्या है पूरी वर्ब है, और देम क्या है, ऑब्जेक्ट है। अब अपना वही काम है, इंटरचेंज करेंगे, देम को इधर लेकर आएंगे, क्या लिखेंगे, दे, और जो व्हाट यू से है ना, इसको मैं एक टाइम के लिए क्या मानता हूँ, एक्स मान लेता हूँ, ठीक है ना। तो आप बनाएंगे पैसे कैसे, दे लिखा आपने, और डज नॉट है ना, टेंस कौन सा है, प्रेजेंट इनडेफिनिट है, ये चेंज नहीं होगा। वहां पर आप क्या लगाएंगे, इज आर एम के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो दे लगा है ना, तो क्या लिखोगे, दे आर नॉट अट्रैक्टेड, है ना, अट्रैक्टेड बाई, और पूरा चला जाएगा what you say, it means X. तो ये एडवांस का पैसिव है, एसएससी इसे कई बार रिपीट कर चुका है इस टाइप के क्वेश्चन को। तो गाइज अब हमें इस लेवल पे पढ़ाई करनी ही पड़ेगी, क्योंकि वो अब समय नहीं रहा कि जब पूछा जाता था Ram is writing a letter, तो पैसिव क्या बनाते थे, a letter is being written by Ram. तो ये बेसिक है और अब आपको इस एडवांस लेवल पे पहुंचना ही पड़ेगा। देखिए बेसिक तो सारा वही है, बस सब्जेक्ट बड़ा हो गया है और ये वर्ब है, ये ऑब्जेक्ट है, है ना, तो इसको ध्यान में रखिएगा। तो अब मैं आगे बढ़ता हूँ और देखता हूँ अगला क्वेश्चन कौन सा है। क्वेश्चन नंबर एट पूछा गया है find out the direct object. तो अभी मैं पढ़कर आया था, व्हाट का रिप्लाई क्या होता है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है और ये वर्ब से किया जाता है। He gave me what I wanted, इस सेंटेंस में वर्ब ये है, ही गेव व्हाट, और व्हाट का रिप्लाई क्या है, व्हाट आई वांटेड. तो इतना बड़ा क्या है, यह आपका ऑब्जेक्ट है, यानी कि कैसा ऑब्जेक्ट है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। और ही गेव हुम, मी क्या है आपका इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, इसको ध्यान में रखिएगा। ही क्या है, सब्जेक्ट में क्या है, प्रोनाउन है। इस सेंटेंस को मैं अगर मैं ऐसे लिखूं, he gave me a pen, तो ये देखिए ही गेव व्हाट पेन, तो व्हाट का रिप्लाई ये भी है और व्हाट का रिप्लाई ये भी है। वो बात अलग है, ये अपने आप में एक सिंगल वर्ड है, यानी कि ये नाउन है, यानी कि ये ऑब्जेक्ट है, यानी कि कौन सा है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। और ये सेंटेंस में ग्रुप ऑफ वर्ड्स है, फिर भी ये नाउन है। मैंने आपको बताया था कि ऑब्जेक्ट जो होता है छोटा भी हो सकता है और बड़ा भी हो सकता है। तो गाइज अपने आप में पूरा क्या है, ये व्हाट का रिप्लाई था, इट मीन्स ये कैसा ऑब्जेक्ट है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। आंसर क्या हो जाएगा, सी। मी अपने आप में क्या है, ऑब्जेक्ट तो है, लेकिन ये कैसा है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। और गेव मी, गेव आपकी पूरे सेंटेंस की वर्ब है और मी क्या है, इसका ऑब्जेक्ट है। This can not be the answer. Answer क्या है आपका, सी। और बोथ ए एंड सी, ये भी आंसर नहीं होगा। आंसर क्या हो जाएगा, सी, व्हाट आई वांटेड, क्योंकि व्हाट का रिप्लाई है गाइस ये। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारे अगला क्वेश्चन कौन सा है। क्वेश्चन नंबर नाइन पे आते हैं। लिखा गया है find out the error in the given sentence. देखिए लिखा क्या है, I ordered for a cup of tea. देखिए गाइस अगर मैं कहता हूँ ऑर्डर क्या है आपकी वर्ब है कि नहीं है, आई क्या है, सब्जेक्ट है कि नहीं, आई ऑर्डर व्हाट, और व्हाट का रिप्लाई क्या है, अ कप ऑफ टी। ये पूरा क्या है आपका ऑब्जेक्ट है। एक बात बिल्कुल बेसिक में याद रखिएगा, अगर आपका सेंटेंस सब्जेक्ट वर्ब और ऑब्जेक्ट का रिलेशन मेंटेन करता है, आई अगेन रिपीट, अगर आपके सेंटेंस में आपका जो सेंटेंस है सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट का रिलेशन मेंटेन करता है तो बीच में कोई कनेक्टर नहीं आता है, कोई जोड़ने वाला वर्ड नहीं आता है, क्योंकि अपने आप में एक ऐसा सेंस है, कंप्लीट सेंस है, इसको ध्यान में रखिएगा। तो इस तरीके से ऑर्डर के बाद फॉर का यूज़ नहीं होगा। ये कई बार सीडीएस ने, एसएससी ने पूछा है, इसको ध्यान में रखिएगा, क्योंकि अपने आप में जो वर्ब है ना गाइज, ये कैसी वर्ब है, मेन वर्ब है, और मेन वर्ब में कैसी वर्ब है, ट्रांजिटिव वर्ब है, इसको ध्यान में रखिए। इसका एक ही काम है, इसको ठीक अपने बाद क्या चाहिए, एक ऑब्जेक्ट चाहिए, इसको अपने बाद फॉर नहीं चाहिए, इसको ध्यान में रखिएगा। आंसर क्या हो जाएगा, ए पार्ट में आपकी एरर हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा लास्ट क्वेश्चन कौन सा है। लिखा गया है find out the transitive verb. देखिए गाइज, अब आपको पहचानना है ट्रांजिटिव वर्ब क्या होती है। एक ऐसी वर्ब जो अपने ठीक बाद क्या लेती है, एक ऑब्जेक्ट लेती है, और या तो ये नाउन होता है या तो ये प्रोनाउन होता है। अब देखो इस सेंटेंस में जब मैंने पढ़ा walking along the road I met a girl, इस सेंटेंस में टहल कौन रहा था, तो आप कहोगे आई, और मिला भी कौन है लड़की से, आई। यानी कि एक बात समझ में आ गई सरकार कि इस सेंटेंस में कितने सब्जेक्ट है, एक ही सब्जेक्ट है। अगर एक ही सब्जेक्ट है तो उसकी एक कोई ना कोई वर्ब रही होगी, तो वर्ब कौन सी है। अब आपको लग रहा हो एक मैट, यहाँ पर एक वर्ब है और एक वॉकिंग है। तो गाइज इस पूरे सेंटेंस का जो टेंस बता रही थी वो कौन है, वो मैट है। वॉकिंग आई की स्टेट है, वॉकिंग क्या है, आई की एक स्टेट है, एक अवस्था है। तो ये टेंस नहीं बता रही थी, टेंस कौन बता रहा था, मैट। अब पूरे सेंटेंस की ये वर्ब है और वर्ब में ये हेल्पिंग वर्ब है कि मेन वर्ब है, तो आप कहोगे सर ये मेन वर्ब है। कैसी वर्ब है, ये मेन वर्ब है। अब मेन वर्ब में टीवी है कि आईटीवी है, अब अगर टीवी है तो ये व्हाट का रिप्लाई मांगेगी, आई व्हाट या होम का रिप्लाई मांगेगी, इसको ध्यान में रखिएगा, व्हाट या होम का रिप्लाई मांगेगी। अगर ये टीवी है तो चेक कर लो, आई मेट व्हाट, व्हाट का रिप्लाई नहीं मिला। आई मेट होम, हाँ किससे मिला, एक लड़की से मिला, तो यानी कि व्हाट का रिप्लाई इसने ले लिया है, तो मेट कैसी वर्ब हो गई, एक ट्रांजिटिव वर्ब हो गई। इस सेंटेंस का आंसर क्या होगा, वॉकिंग आपका क्या है, एक स्टेट है, टहल कौन रहा था, आई टहल रहा था, आई प्रोनाउन है कि नहीं है, और नाउन प्रोनाउन में जो भी ऐड होता है वो क्या होता है, एक एडजेक्टिव होता है, तो अपने आप में एडजेक्टिव है, तो ये कट हो गया आंसर। अलोंग क्या है, अलोंग है प्रेपोजिशन, तो ये भी आंसर नहीं होगा। मेट क्या है, पूरे सेंटेंस की ये वर्ब है और ये कैसी वर्ब है, ट्रांजिटिव वर्ब है, मांग रही थी ऑब्जेक्ट, मैंने दे दिया इसे क्या, एक ऑब्जेक्ट। इसकी एक ही डिमांड होती है, उसे क्या चाहिए, ऑब्जेक्ट चाहिए, तो आपका डी वाला आंसर नहीं होगा, आंसर क्या हो जाएगा, सी। सो गाइज मैंने बहुत ही बेहतरीन अंदाज में आपको पढ़ाया है, समझाया भी है, तो गाइज इस वीडियो को आप शेयर करिएगा। सो गाइज आज के लिए इतना ही रखते हैं, थैंक्स फॉर वॉचिंग।